ओम महागणेशाय नमः। ओम गं गणपतये नमः। Ganpati uvacha astrology से मैं professor doctor A.k.chaubey आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों नमस्कार। मित्रों मैं हाजिर हूं आप सबसे अपनी चर्चा आज की वार्ता करने के लिए। वार्ता का विषय चंद्रमा विभिन्न राशियों के विभिन्न भावों में कैसा फल देते हैं, ये चर्चा करते करते अब हम अगली राशि यानी makar rashi पे आ गए हैं। तो makar rashi के लिए चंद्रमा लग्न में बैठेंगे पहले भाव में, और सातवें भाव में दृष्टि जाएगी उनकी परिवार भाव में, और सातवें भाव में मकर राशि, कर्क राशि बैठी हुई है चंद्रमा की। तो जातक की पर्सनैलिटी बहुत ही अच्छी होगी भाई। ये तो शनि की राशि है makar rashi। पर्सनैलिटी अच्छी होगी यानी मनोहरकारी, मनोहरी, मन को हरने वाली पर्सनैलिटी, बहुत सुंदर शरीर, आकर्षक शरीर, हंसमुख शरीर, चेहरा सुंदर, गोल मटोल, हर कोई देखे तो एकदम लाइक करे। तो भाई बहुत अच्छा जातक की पर्सनैलिटी। तो जातक किसी भी फैसले को लेने में दुविधा में रहेगा, पर मेंटल प्रॉब्लम रहेगी, उसको सोच नहीं पाएगा ये फैसला मैं लूँ न लूँ, क्या फैसला लूँ। तो पर्सनैलिटी तो बॉडी अच्छी है, शरीर अच्छा है, लेकिन मस्तिष्क रूप से वो इतना समर्थ नहीं है कि वो तय कर सके मैं क्या फैसला लूँ। तो जातक को गलत बताकर भ्रमित करना बहुत आसान काम होगा। कोई भी कह देगा तुम तो गलत कह रहे हो, सही नहीं है, और उसको भ्रम में डाल दो, मतलब उसकी बुद्धि का थोड़ा सा मामला डाउन रहेगा, तो उसको आसानी से मूर्ख बनाया जा सकता है। सेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, वो अपना खुद का घर है सातवां भाव, तो वहाँ तो अच्छा है ही, मतलब चंद्रमा अपना घर में है तो जातक का जीवन साथी भी बहुत सुंदर होगा, बहुत ही प्रवीण, बुद्धिमान, अच्छा होगा। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा बीतेगा, जीवन साथी सुंदर और आकर्षक होगा, पार्टनर से पूरा सहयोग मिलेगा, डेली वेजर से लाभ मिलेगा, बहुत बढ़िया है। उन्नति सातवें भाव में, और क्यों सातवें भाव में कर्क राशि बैठी हुई है और लगन में भी, तो makar rashi के लिए चंद्रमा तो अग-, अम, पहले भाव में तो अच्छा फायदा कर रहे हैं। मकर लगन हो, मकर रा-, मकर लगन कहिए आप, लगन में चंद्रमा होगा तो makar rashi हो जाएगी वही। तो makar rashi के लिए चंद्रमा तो अच्छा है भाई। अब देखिए दूसरे भाव में आए तो दूसरे भाव में चंद्रमा बैठेंगे और आठवें भाव में दृष्टि जाएगी, और सातवें भाव में उनकी राशि है कर्क राशि। तो धन की समस्या रहेगी भाई अब तो सेकंड हाउस में। धन की समस्या रहेगी, आर्थिक स्थिति अस्थिर, डामाडोल, कमज़ोर रहेगी, धन का अभाव रहेगा। धन का अभाव रहेगा तो परिवार का सहयोग नहीं मिलेगा। परिवार का सहयोग नहीं मिलेगा तो जातक दुखी रहेगा और मजबूरन जातक को परिवार से अलग रह करके, दूर रह करके रोजी रोटी के लिए जाना पड़ सकता है। हो सकता है विदेश भी चला जाए। तो भाई दूसरे भाव से तो ज़्यादा अच्छा नहीं आया। आठवीं में दृष्टि जा रही है तो जातक को जीवन में अपने उन्नत पथ पर चलने के लिए, आवश्यक वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए रास्ते में बड़ी बाधाएँ, रोड़े आएँगे। उन रोड़े और बाधाओं को जातक दूर नहीं कर पाएगा। उसकी इतनी हिम्मत ही नहीं होगी कि उनको काबू पा सके। बाधाएँ बहुत तंग करेंगी उसको। तो जातक को सुख सुविधाओं का कमी रहेगी तो जातक असंतुष्ट रहेगा, मन से असंतुष्ट रहेगा, मानसिक क्लांति रहेगी, शांति नहीं मिलेगी, शांति भंग रहेगी, क्योंकि जातक अपने परिवार को सुख नहीं दे पाएगा तो बहुत ही परेशान रहे, वेदना में रहेगा, टेंशन रहेगी। तीसरे भाव में चंद्रमा आए, तीसरे भाव में बैठेंगे, नवे भाव को देखेंगे और सातवें भाव में उनकी कर्क राशि है। तो छोटे भाई बहनों का योग तो है यहाँ पर, लेकिन छोटे भाई बहन से कोई सहयोग नहीं मिलेगा। जातक परिश्रम तो बहुत करेगा, लेकिन परिश्रम का कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। छोटी मोटी यात्राएँ भी करेगा, वो भी लाभ नहीं देंगी भाई। नाइन्थ भाव से जातक के पिता से मिसअंडरस्टैंडिंग रहेगी। पिता का आदर सम्मान नहीं करेगा तो बदले में पिता भी कोई सहयोग नहीं करेंगे। जातक की प्रवृत्ति नेचर धार्मिक नहीं होगी, अधार्मिक प्रवृत्ति रहेगी। पूजा पाठ या धार्मिक आयोजन में बिल्कुल हिस्सा नहीं लेगा। विदेश यात्रा का तो योग है, विदेश जाएगा भी, लेकिन विदेश जाने से कोई लाभ नहीं मिलेगा भाई। कोई विदेश यात्रा में सुख नहीं है। और सप्तम भाव में भी पति पत्नी के बीच में सहयोग नहीं रहेगा, पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन अच्छा नहीं बीतेगा। तो भाई अब चौथे हाउस में, चौथे भाव में चंद्रमा आते हैं, दसवें भाव को देखेंगे, सातवें भाव में उनकी कर्क राशि है, तो जातक के माता पिता के साथ समस्या रहेगी, माता से मिसअंडरस्टैंडिंग रहेगी, माता का कोई सहयोग नहीं मिलेगा। जातक भूमि भवन वाहन के क्रय विक्रय में लाभ नहीं पाएगा, नुकसान ही पाएगा। जातक अपने घर के परिवार के लिए सुख साधनों को मुहैया नहीं करा पाएगा। कोशिश करेगा गाड़ी लेने की, नहीं ले पाएगा, कोशिश करेगा मकान लेने की, नहीं ले पाएगा, तो सुख सुविधाओं से वंचित रहेगा। तो जातक बहुत दुखी, परेशान, मेंटल टेंशन में जिएगा।
अच्छा नहीं रहेगा और कार्य क्षेत्र में भी अनेक बाधाएं आएंगी। नौकरी में स्थायी तो नहीं आएगा, बिजनेस में स्थायी तो नहीं आएगा, कोई लाभ नहीं मिलेगा, कोई तरक्की नहीं मिलेगी, कोई सहयोग ही नहीं करेगा, तो बढ़िया नहीं रहा भाई। और वैवाहिक जीवन भी अच्छा नहीं बीतेगा, पति पत्नी के बीच के अच्छे संबंध नहीं रहेंगे, मतभेद रहेगा। पांचवें भाव में चंद्रमा बैठते हैं तो पांचवें भाव में बैठ के ग्यारहवें भाव को देखेंगे और सातवें भाव में उनकी कर्क राशि है, तो जातक को कन्या संतान का योग है, कन्या होगी, पहली तो पहली संतान तो कन्या ही होगी। जातक की याददाश्त, इच्छा शक्ति कमजोर रहेंगे, सेल्फ कॉन्फिडेंस जीरो रहेगा, थोड़े बड़े उदर विकार रहेंगे, वो दूर नहीं हो पाएंगे, बीमारी बनी रहेगी, जातक की याददाश्त कमजोर रहेगी। देखिए जातक को लाभ कम मिलेगा, हानि ज्यादा मिलेगी, बड़े भाई बहन भी सपोर्ट नहीं करने वाले हैं। जातक का वैवाहिक जीवन भी अच्छा नहीं बीतेगा, पति पत्नी के बीच में मतभेद बना रहेगा। छठे भाव के चंद्रमा बारहवें भाव को देखेंगे तो रोग से, ऋण से मुक्ति नहीं मिलेगी, बीमारी छोड़ेगी नहीं पीछा, जो कर्जा लिया है बैंक से चुका नहीं पाओगे, किसी को पैसा उधार दिया है तो वापस नहीं आएगा। कोर्ट कचहरी में केस चल रहा है तो हार जाओगे भाई, शत्रु परेशान करेंगे, चोट चपेट ज्यादा जोर होगी, दुर्घटना होगी ना तो ज्यादा चोट लगेगी। अगर प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित हो रहे हो तो देर सवेर बहुत विलंब से सफलता मिलेगी, आसानी से नहीं मिलने वाली है। बारहवें भाव में दृष्टि जा रही है तो अचानक से व्यर्थ के खर्चे लगे रहेंगे, बहुत खर्चे होंगे। बारहवां भाव तो खर्चे का है, धन की हानि होगी, विदेश जाओगे वहां भी धन की हानि होगी, कोई लाभ नहीं मिलने वाला है भाई। तो अच्छा ये देखिए, अगर आपके लॉर्ड जो है शनि अच्छे नहीं हुए, उच्च के नहीं हुए, तो छठे और बारहवें भाव से जेल तक जाना पड़ सकता है। कोई आपने ऐसा काम कर लिया जिससे आपको जेल जाना पड़ गया। सातवें भाव में अगर चंद्रमा बैठते हैं तो सातवें भाव में चंद्रमा की अपनी राशि है, तो अपनी राशि होने के कारण कर्क राशि है, तो जीवन साथी जातक का बड़ा सुंदर होगा, अच्छा होगा, आकर्षक होगा, वैवाहिक जीवन अच्छा बीतेगा, पार्टनर्स का सहयोग मिलेगा, डेली वेजर से लाभ मिलेगा। जातक का व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी भी बहुत सुंदर होगी, गजब की पर्सनैलिटी होगी, आकर्षक, मनमोहक चेहरा, वाणी बड़ी सुंदर, जो कोई देखे वो एकदम प्रसन्न हो जाए, मनोहारी छवि, बहुत ही बढ़िया, चित्त को प्रसन्न करने वाली। आठवें भाव में चंद्रमा आए, आठवें भाव में बैठकर दूसरे को देखेंगे और सातवें में उनकी राशि है कर्क राशि, तो जातक को जीवन पथ पर बाधाएं बाधाएं आएंगी, रोड़े ही रोड़े मिलेंगे। रोड़े और बाधाओं पर जातक काबू नहीं पा पाएगा। काबू पाने के लिए पूरा प्रयास करेगा लेकिन सफलता नहीं मिलेगी।
आर्थिक स्थिति डामाडोल रहेगी, धन का अभाव रहेगा। धन का अभाव रहेगा तो परिवार भी सहयोग नहीं करेगा। परिवार सहयोग नहीं करेगा तो जातक परिवार से दूर जाकर रहेगा, रोजी रोटी के लिए दूर काम करेगा, यानी विदेश भी जा सकता है। और देखिए, सातवें भाव से भी जातक को पति पत्नी के बीच में मतभेद रहेगा, संबंध अच्छे नहीं रहेंगे। बढ़िया डेली वेजर्स को कोई लाभ नहीं मिलने वाला है, पार्टनर्स भी कोई सहयोग नहीं करेंगे। नवे भाव में चंद्रमा आते हैं, तीसरे भाव में दृष्टि जाती है, सातवें में कर्क राशि है, तो जातक के पिता के साथ अच्छे संबंध नहीं रहेंगे, पिता का कोई सहयोग नहीं मिलेगा। जातक को पिता का आदर सम्मान ही नहीं करेगा तो पिता का सहयोग क्यों मिलेगा? जातक की प्रवृत्ति अधार्मिक होगी, धार्मिक नेचर ही नहीं होगी, ईश्वर को मानने वाले नहीं होगा, धार्मिक आयोजन में भाग ही नहीं लेगा। विदेशी यात्रा करेगा तो वो लाभकारी नहीं होगी, हानि मिलेगी, यात्रा में नुकसान ही नुकसान रहेगा भाई। तो देखिए, और तीसरे भाव से क्या है, छोटे भाई बहन सहायता नहीं करेंगे, सहयोग नहीं करेंगे, लाभ नहीं मिलेगा, परिश्रम परिश्रम बहुत करेगा, लाभ नहीं मिलेगा। दसवें भाव में देखते हैं तो दसवें कार्य क्षेत्र में जातक को बहुत सी बाधाएं बाधाएं मिलेंगी, कोई सपोर्ट नहीं मिलेगा, साथियों का सपोर्ट नहीं मिलेगा, डिपार्टमेंटल लोग सहायता नहीं करेंगे, बॉस खुश नहीं रहेगा, व्यापार में तरक्की नहीं मिलेगी, कोई लाभ नहीं है, स्थायित्व नहीं है, तो उसकी वजह से धन की कमी रहेगी, आर्थिक स्थिति मजबूत नहीं हो पाएगी। चौथे भाव में दृष्टि जा रही है तो माता का सहयोग नहीं मिलेगा, भूमि, भवन, बंगला, गाड़ी वगैरह में कोई खरीदने में बेचने में नुकसान ही रहेगा। और जातक इन चीज़ों को अपना प्राप्त करना चाहता है अपने घर की सुख सुविधाओं के लिए तो कर ही नहीं पाएगा, इस कारण से दुखी रहेगा, परेशान रहेगा कि मैं अपने जीवन के लिए, अपने परिवार के लिए कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। तो इस तरह से जातक अपने परेशान रहेगा, अच्छा नहीं रहेगा, दुखी रहेगा। साथ में भाव से जो है पति पत्नी के बीच में अच्छा संबंध नहीं रहेगा, पार्टनर सहयोग नहीं करेंगे, पार्टनर सहयोग नहीं करेंगे, डेली वेज को लाभ नहीं मिलेगा, तो भाई अच्छा नहीं हो रहा। अब देखिए, ग्यारहवें भाव में चंद्रमा आए, पांचवें में दृष्टि जा रही है, सातवें में उनकी राशि है, तो जातक का वैवाहिक जीवन में कोई सफलता नहीं मिलेगी। पति पत्नी के बीच में मतभेद रहेगा, मत एक ही नहीं होगा, प्रसन्नता ही नहीं आएगी, बहस होती रहेगी, लड़ाई झगड़े होते रहेंगे। पार्टनर से भी कोई सहयोग नहीं मिलेगा, डेली वेजेस को भी लाभ नहीं मिलेगा। पांचवें भाव में पुत्री संतान का योग है, संतान से कोई लाभ नहीं मिलेगा, संतान का कोई सहयोग नहीं मिलेगा, संतान परीक्षा में अच्छा नहीं कर पाएगी भाई। जातक की याददाश्त कमजोर रहेगी, इच्छा शक्ति कमजोर रहेगी, जातक का सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत कम रहेगा, उधर विकार बने रहेंगे, बीमारियां छोटी मोटी पीछा नहीं छोड़ेगी जातक को, लाभ की बजाय हानि ज्यादा मिलेगी भाई। और सातवें भाव से क्या है, परिवार का सहयोग नहीं मिलेगा, परिवार में झगड़ा रहेगा, आपस में तनाव रहेगा। बारहवें भाव में चलते हैं तो बारहवें भाव में खर्चा ही खर्चा है, व्यर्थ का खर्चा ज़्यादा है, नुकसान ही नुकसान, धन की हानि हानि है। विदेशी यात्राएं होंगी उनसे भी आ, फायदा नहीं है कोई। विदेश में जो है जाने से यात्रा तो होंगी विदेश की, लेकिन वो छोटी मोटी ऐसी जिसमें फायदा नहीं होगा, लाभ नहीं होगा। अचानक से खर्चे आ सकते हैं, बीमारी के खर्चे आ सकते हैं। छठे भाव से बीमारियां भागेंगी नहीं, रोग ऋण से मुक्ति नहीं मिलेगी। न तो बैंक का कर्जा चुकेगा, न बीमारी भागेगी। जातक को दुर्घटना होगी तो चोट चपेट ज़्यादा लग जाएगी। कोर्ट कचहरी में केस चल रहा है तो हार जाओगे। और अगर कोई प्रतियोगी परीक्षा में बैठ रहे हो तो वहाँ भी सफलता बहुत मुश्किल से मिलेगी भाई, अच्छे नहीं है। तो ये तो अच्छा नहीं रहा भाई। तो मैं पहले से बारहवें भाव तो बताया आपको, तो मकर राशि के लिए सब फल बताए मैं तो, तो मैं यहाँ विराम लूँगा। अब मेरे चैनल को लेकिन जो पहली बार आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।